हेलो बच्चों, वेलकम टू gradeupgrade. तो हम लोग ने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा था, स्कोप, मीनिंग एंड डेफिनेशन। तो मीनिंग का अगर फटाक से मतलब बता दो तो मैक्रो इकोनॉमिक मतलब क्या होता है, macro ग्रीक वर्ड macro से डिराइव्ड हो गया, जिसका मतलब लार्ज। मींस हम लोग मैक्रो इकोनॉमी में पूरे इकोनॉमी का एक साथ स्टडी करते हैं, means we are studying nations economy not a individual. Okay, फिर उसके बाद डेफिनेशन क्या दिया था अपना, शेफिरो ने दिया था कि पूरे नेशन को, जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा था कि macro economy deals with the functioning of the economy as a whole, मतलब पूरे इकोनॉमी का जो ये कार्यक्रम होता है, जो फंक्शन होता है, उसे एक साथ डील करते हैं मैक्रो इकोनॉमिक में। ओके, अब देखते हैं फीचर। फीचर अभी जिन लोग ने माइक्रो पढ़ा है उनको पता है कि macro का फीचर उससे अपोजिट ही होगा, ठीक है। जैसे कि देखिए पहला दिया है study of aggregate. Study of aggregate का मतलब ही क्या होता है कि पूरे इकोनॉमी को एक साथ स्टडी करना। जैसे कि माइक्रो में क्या था, स्टडी ऑफ इंडिविजुअल, बट क्योंकि वहां पे एक एक की स्टडी होती थी, स्टडी ऑफ एग्रीगेट मतलब पूरे इकोनॉमी एज अ होल की स्टडी होगी। अगला दिया है इनकम थ्योरी। इनकम थ्योरी हम लोग ने अभी स्कोप में पढ़ा था। इनकम थ्योरी मतलब क्या, मैक्रो इकोनॉमी मदद करता है कि क्या चीजों के वजह से देश के नेशनल इनकम पे, देश के नेशनल इनकम नहीं बोलेंगे, नेशनल इनकम पे कैसे इंपैक्ट पड़ता है और उन चीजों के वजह से कैसे इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन पे वर्क होता है। मींस अगर इनकम बढ़ेगा तो क्या इन्फ्लेशन होगा, इनकम गिरेगा तो क्या डिफ्लेशन होगा और कैसे होगा, इन सब चीजों के बारे में मैक्रो इकोनॉमी में डीप डाउन स्टडी किया गया है। अब थर्ड पॉइंट दिया गया है मुझे general equilibrium analysis. General equilibrium analysis मतलब क्या, जैसे कि माइक्रो में था पार्शियल इक्विलिब्रियम। पार्शियल इक्विलिब्रियम मतलब क्या, अदर थिंग को छोड़कर आइसोलेट एक पर्टिकुलर कमोडिटी के बारे में स्टडी करने को बोलते थे पार्शियल इक्विलिब्रियम। जनरल इक्विलिब्रियम मतलब क्या, study the whole economy as, study the whole nation as one. Okay, तो इसके लिए देखिए यहाँ पे लिखा है general economy deals with the behaviour of demand, supply and the prices in the whole economy. सब चीज एक साथ, तू भी आ, तू भी आ, तू भी आ, तुम सबकी पढ़ाई एक साथ की जाएगी। ओके, फोर्थ दिया है इंटरडिपेंडेंस। इंटरडिपेंडेंस मतलब क्या, एक दूसरे पे निर्भर होना। इंटरडिपेंडेंस मतलब होता है जो depend on each other. Okay, dependence मतलब होता है कि एक दूसरे पे डिपेंड है। इंटरडिपेंडेंट मतलब होता है एक दूसरे पर डिपेंड होना। जैसे कि अब अगर मुझे अपनी कंपनी का आउटपुट, जैसे कि देखो अगर कंपनी में इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो इन्वेस्टमेंट से आउटपुट बढ़ेगा, आउटपुट बढ़ेगा तो कॉस्ट गिरेगा, कॉस्ट गिरेगा तो क्या होगा, प्राइस हम लोग अच्छा रख पाएंगे, और प्राइस अच्छा रहेगा तो प्रॉफिट ज्यादा होगा, प्रॉफिट ज्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगा, इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगा तो आउटपुट ज्यादा होगा, आउटपुट ज्यादा होगा तो कॉस्ट कम होगा।
देख रहे हो, तो एक दूसरे पे डिपेंडेंट है ना सब। ओके, और जब आउटपुट ज्यादा होगा तो एम्प्लॉयमेंट भी तो ज्यादा मिलेगा ना, बिकॉज उस प्रोड्यूस करने के लिए भी तो लोग चाहिए ना। तो इसके लिए बोले कि आपस में इंटरडिपेंडेंस होते हैं। फिर lumping method, lumping is the opposite of slicing. Slicing means when we cut the whole economy, uh, and we take out the one piece and we study the individual piece. Okay, but in lumping method means that you are studying the whole economy as a one and you are analyzing the whole thing in a one frame. Okay, now the sixth one is growth model. मतलब अगर किसी भी इकोनॉमी को ग्रोथ और डेवलपमेंट के बारे में स्टडी करना है तो उसको एक मैक्रो इकोनॉमिक के बारे में पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज मैक्रो इकोनॉमी क्या करेगा, अपने को अलग-अलग ग्रोथ मॉडल और डेवलपमेंट मॉडल प्रोवाइड करेगा। Means how can you, uh, do growth of a country, how can you make country develop, we can do with the help of macro economy. Okay, seventh बोला है general price level. General price level मतलब क्या? जनरल प्राइस लेवल का देखो उन्होंने प्रॉपर मतलब यहाँ पे बोला है कि general price level is the average of all prices of goods and services currently being produced in the economy. General price level मतलब क्या कि जितने भी गुड्स प्रोड्यूस, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उनका एवरेज निकालिए, उसे जनरल प्राइस लेवल बोला जाता है। और जनरल प्राइस लेवल को डिटरमाइन करने में कि वो कितना होगा और उससे कॉजेस क्या होंगे, उसके परिणाम क्या होंगे, ये भी हम मैक्रो इकोनॉमी की मदद से पढ़ पाते हैं। और पॉलिसी ओरिएंटेड मतलब क्या कि जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा ना कि अलग-अलग पॉलिसी बनाने में मदद करता है। जैसे कि केन ने बोला है macro economy is a policy oriented science, it suggest suitable economic policy to promote economic growth, generate employment, control of inflation and depression etcetera. मतलब मैक्रो इकोनॉमी मदद करता है कैसे ग्रोथ कर सकते हैं, कैसे डेवलपमेंट कर सकते हैं, कैसे इन्फ्लेशन को रोका जा सकता है और कैसे डिप्रेशन को भी रोका जा सकता है। तो यही देखिए हमारे आठ पॉइंट है मैक्रो इकोनॉमिक के। दैट इज स्टडी ऑफ एग्रीगेट, पूरे इकोनॉमी को एक साथ स्टडी करना। Income theory means what causes, uh, changes in the national income, इसके बारे में मदद करता है। जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस मतलब क्या कि पूरे इकोनॉमी को एज अ होल करके पढ़ना, पार्शियलिटी नहीं करना, ओके, आइसोलेट नहीं करना। इंटरडिपेंडेंस मीन्स क्या, हर फैक्टर मैक्रो इकोनॉमी में एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। अगर एक पे जो इंपैक्ट होगा, अगर एक पे अच्छा इंपैक्ट होगा तो वही इंपैक्ट बाकियों पे भी घूमता रहेगा। और उसके बाद क्या दिया है मुझे, lumping method. Lumping method is the opposite of slicing method. Slicing method मतलब होता है एक एक स्टडी करना, लंपिंग मेथड होता है कि पूरे का एक साथ स्टडी करना। ग्रोथ मॉडल मतलब क्या कि अलग-अलग ग्रोथ एंड डेवलपमेंट मॉडल हम लोग पता लगा सकते हैं मैक्रो इकोनॉमिक की मदद से। जैसा वहां पे देखो एक महालूबीस करके वर्ड भी दिया है आपको, ओके, महालेनोबीस, ओके, ये वर्ड भी दिया है आपको, ओके। फिर उसके बाद दिया है general price level means, general price level का मतलब इन्होंने बताया कि जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज उनके एवरेज प्राइस निकालने को जनरल प्राइस लेवल बोलते हैं। तो जनरल प्राइस लेवल को डिटरमाइन करने में मदद करता है मैक्रो इकोनॉमी। और पॉलिसी ओरिएंटेड मतलब क्या, अलग-अलग पॉलिसी फ्रेम करने में भी मैक्रो इकोनॉमी क्या करता है, हमारी मदद या सहायता करता है।
ओके, सो आप लोग को मैक्रो इकोनॉमिक का फीचर समझ गया होगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और जो हमारा इस चैप्टर का लास्ट आंसर है दैट इज इंपॉर्टेंस, उसके बारे में हम क्या करते हैं स्टडी करके इस चैप्टर को हम अगले वीडियो में खत्म कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and subscribe to Grade Upgrade. Thank you.